तो हेलो दुस्तों क्या हाँ चाले में आज शे कता हूं किया सब बढ़े हों कि तो आज की स्वीडियो में हम रियाट करने वाले वाले एक वीडियो के ओपर जिसका नाम है दूस्थ टो भाई यह जो वीडियो एक सब्सक्राइबर ने एक मनीने पहले से आप अपा कि याद का फी टाइमसुख और और ने फीर से मैसेज हिया था कि अगर आपने बनाङो पफिता दे तो पहले है तो ऐसा कुछ मैसेजी था तो ऐसा कुछ मैंने नी बनानी नी थिया हम हमें काफी टाइम बार शेयर भी किया कि क्या क्या सिचुएशन थी तो भाई आज इस वीडियों हम इसी वीडियो के ओपर रियाइट कने वाले है तो गाई वीडियों बहुत जादे इंटरस्टी होने वाले इसी वीडियों को बिल्कुल भी स्किप ना करें और तक जरूर दे करें और साथिसाथ थोड़ा समझना भी कि यार हम किसी के मैसेज़ का या किसी के कोई भी मैसेज़ सब्सक्राइब करें हम उनको इग्नौर नहीं करें हमारी शोड़ी वह सिचुएशन थोड़ी खराब है इसलिए हम थोड़ा नहीं कर पा रहे हमें को स्टेबल होने में टा एक थोड़ा सा हश्या हो, थोड़ा सा पेशंस रहो हो तो लिंक दो हो जैए, आपको एंभाक है दिस्क्रिप्शिन में दो दो जाए। हमें पता नहीं है त्यूर थे खिश्न – एल्ग घूर फिल हमें आपन हहाज बैडने हिए वहाज है तरम फ़ींग गिस्तों। बाज ते कि इसे वेड़ें बड़ी को ऊधियो प्यूज स्टूरी को रिकल जसा इस वीडियो में actually में क्या है, तो चलो, one, two, three, go! जगन्नातपूरी और ये कहानी है जगन्नातपूरी की, जहां पे आज भी श्रीकृष्ण का वास्तविक दिल धढ़कता है, इस मंदिर के कुछ ऐसे रहसे हैं, जिनके बारे में सुनकर किसी के भी होश उड़ जाएंगे। जोन्स से बनती हैं, वहीं जगन्नात मंदिर में भगवान की मूर्तियां लकडी से बनी होई हैं, ऐसा क्यूँ? आएए बताती हूँ. 312 BC में, जारा नाम के एक शिकारी ने शिकार करते हुए गलती से तीर श्री कृष्ण के पैर पे चला दिया, जिससे श्री कृष्ण की मृत्यू हो गई. जारा ने श्री कृष्ण का देहिसंसकार किया पूरे रीती रिवाजों के साथ, पर जब उनकी चिता शान्त हुई, तो जारा ने देखा कि एक चमकने वाली मेटल की चीज अभी तक जली नहीं थी. जारा को ये समझ नहीं आया था कि ये है क्या, तो उसने उसे उठाया और उसे बेचने निकल गया, पर उसको खरीदना तो दूर, किसी ने उसे हाथ भी नहीं लगाया. फिर आखिरकार, जारा ने हार थक कर उस मेटल की चीज को एक लकड़ी पर रखा और उसे पानी में बहा दिया. गुप्त सामराज्ये के समय, अवन्ती के राजा इंद्रद्यूम, जो कि विश्नु जी के बहुत बड़े भक्त थे, उन्हें एक दिन सपने में आकर विश्नु जी ने एक नदी में डुपकी लगाने को कहा, और ये भी कहा कि एक लकड़ी के तने में तुम्हें उस नदी म मैं मिलूँगा। पर मेरी एक शर्थ है, राजा ने काश्टकार से उसकी शर्थ पूछी क्योंकि राजा किसी भी शर्थ को मानने के लिए तयार थे, तो काश्टकार ने कहा कि ये मूर्ती बनाने के लिए मुझे पूरे 21 दिन का समय चाहिए, और मैं चाहता हूँ कि 21 दिन से पहले ना तो अवन्ती की रानी को लगा कि शायद भूख प्यास से काश्टकार मड़ चुका है, इसलिए उन्होंने जहां मूर्ती का काम चल रहा था, उस कमरे के दर्वाजे को खुलवाने की जित की, और राजा को उनकी बात माननी पड़ी, जैसे ही दर्वाजा खुला, तो उन्होंने ये देखा कि महा कोई काश्टकार था ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ तीन मूर्तियां थी, भगवान जगनात, उनके भाई बालभद्र और उनकी बहन सुभद्रा, और उसी जगनात जी की मूर्ती में वो मेटल वाली चीज भी रखी गई थी, जो कि कुछ और नहीं, करता है, और हम सबने ये तो पढ़ा ही है, that stones and metals are good conductors of electricity, and wood is a bad conductor of electricity, इसी लिए, idols in the जगनात temple are made up of wood, सिर्फ ये ही नहीं, हर 12 साल में एक बार भगवान की नई मूर्ती स्थापित की जाती है, और भगवान के दिल को उस मूर्ती में shift किया जाता है, ये किया इसलिए जाता है क्योंकि जो energy transmitting device, if we talk scientifically, उस मूर्ती में होता है, वो इतनी energy transmit करता है, that the wood gets depleted with time, और इसी लिए उसे बदलने की जरूरत होती है, पर इसे बदलने का process भी इसी की तरह बहुत interesting है, हर 12 साल में एक दिन ऐसा होता है, जिस दिन मंदिर में किसी को entry नहीं मिलती, पूरे पूरी श कड़े और मोटे gloves पहनाये जाते हैं, और 100% अंधेरे में इस दिल को निकाल कर नई मूर्ती में फिर से स्थापित किया जाता है, जिन पंडितों ने इतिहास में ये ceremony करी है, उनका कहना है कि उन्होंने देखा तो कभी नहीं, पर इस चीज को जिसे हम ब्रह्म पदार्थ भी बोलते हैं, इसे हातों में पकड़ने पे ऐसा लगता है, जैसे जिन्दा खरगोश पकड़ लिया हो, माना ये भी जाता है कि अगर किसी ने ब्रह्म पदार्थ को देख लिया, तो उसकी मौत उसी समय निश्यत है, इसी लिए बिना आखों पे पट्टी लगाए, किसी को भी ये सेरिमनी करने की पर्मिशन नहीं है, इस मंदर के उपर एक जंडा है, जो साइन्टिफिक लॉग के बिलकुल विपरीच चलता है, जैसे कि हमें पता है कि जिस डिरेक्शन में हवा चलती है, पतंग भी उसी डिरेक्शन में उड़ती है, और जंडा भी उसी डिरेक्शन म बात पिल्कुल अलग है ये हमेशा हवा के opposite direction में उड़ता है क्यूं और कैसे आज तक कोई समझ नहीं पाया इस जंडे के साथ एक और खास बात है कि इसे रोज बदलना पड़ता है इसलिए मंदर के पांडू 214 फीट उपर लगे इस जंडे को रोज चड़ कर बदलते हैं क्य मंदर में आये भक्तों के बीच रोज प्रसाद बाटा जाता है उनके लिए वो प्रसाद बनाया जाता है और जगनात मंदर में होने वाली हर चीज में कही ना कहीं भगवान की कोई ना कोई लीला चुपी है मंदिर में रोज 500 लोगों के लिए प्रसाद बनता है और कभी-कभी भक्तों की संख्या हजारों में भी चली जाती है पर जगनात मंदिर में भक्तों के लिए प्रसाद कभी कम नहीं पड़ा दिन भर मंदिर में प्रसाद बाटा जाता है पर कहते हैं कि आज तक इस मंदिर में एक भी दाना प्रसाद ना कम पड़ा है और ना ही व्यर्थ गया है पर ऐसा estimation इंसानों के लिए करना तो बहुत ही मुश्किल है और ये बात यहीं खतम नहीं होती प्रसाद बटने की mystery तो है ही उससे बड़ी mystery है प्रसाद बनाने की लकडी की आग पे साथ मिट्टी के बरतनों को एक के उपर एक रखकर प्रसाद बनाया जाता है Science और Logics कहते हैं कि सबसे पहले सबसे नीचे वाले बरतन का प्रसाद पकना चाहिए पर पूरी के जगनात मंदिर में Science और Logics नहीं चलते इन साथ बरतनों में सबसे पहले सबसे उपर रखे जाने वाले बरतन का प्रसाद पकता है फिर उससे नीचे वाले बरतन का और ऐसे ही सबसे नीचे रखे बरतन का प्रसाद सबसे आखरी में पक के तयार होता है हां मुझे पता है आपको भी अभी कुछ नहीं समझा रहा होगा इसे आज तक कोई नहीं समझ पाया इस मंदिर की खुबसूर्ती शब्दों में नहीं बताई जा सकती इतना बड़ा मंदिर इतने सालों पहले बिना किसी टेक्नोलोजी के कैसे बनाया होगा पर क्या आपको पता है दोसो चौदा फीट के इस मंदिर की डोम की परचाई आज तक कभी बनी ही नहीं Are you shocked? You must be But it is true जगनात पूरी टेंपल के डोम्स की शाडव पंती ही नहीं है कभी भी at any time of the day और हमारी फेवरेट साइन्स इस बात का भी लॉजिक नहीं डूण पाई The mystery is not over here जैसा कि हमें पता है कि कुछ buildings, architectures and areas no fly zones होते हैं मतलब महां drones, airplanes या कोई भी man-made flying object पहुचाने की या उडाने की permission नहीं पर पक्षियों को तो हम नहीं रोक सकते उन्हें समझाना तो बहुत मुश्किल है न पर अगर हम जगनाथ temple की बात करें तो वहाँ पे ऐसा कुछ है जो शायद पक्षियों को पता है और हमें नहीं क्योंकि इस मंदर के उपर कोई भी drone, कोई भी airplane या कोई भी पक्षी कभी उडता ही नहीं आपने देखा होगा न मंदर के domes पे या बड़ी-बड़ी buildings पे birds को बैठे हुए कभी जगनाथ पूरी जाएंगे तो देखेगा आप कभी भी किसी भी पक्षी को जगनाथ टेंपल की छट पे या उसके domes पे बैठा हुआ नहीं देखेंगे पर confuse करने वाली बात ये है कि कैसे एक बेजुबान पक्षी ये जानता है कि इस मंदर के उपर से उड़कर नहीं जाना अगर आपको ये कहानी जानने में और सुनने में मज़ा आ रहा है और आप ऐसी ही नहीं नहीं चीजें और कहानियां जानना चाहते हो तो Naked Truth को सब्सक्राइब करना मत भूलना हम आपके लिए बार-बार कुछ नया लाते रहेंगे आए फिर से चलते हैं जगनात मंदर की मिस्ट्रीज की तरफ सुदर्शन चक्र ये नाम तो आपने सुनाई होगा सुदर्शन चक्र भगवान विश्णु का अस्त्र है ये अधर्म का विनाश करता है जगनात मंदर के टॉप पे एक सुदर्शन चक्र है और उससे आप जिस भी डिरेक्शन से देखोगे उसकी फेसिंग आप ही की तरफ होगी भगवान जगनात जिनके नाम का मतलब ही जगत के नात है इनके मंदर में लाखो श्रधालू अपनी आस्था और प्यार भगवान के लिए लेकर आते हैं पर इस मंदर में सिर्फ हिंदूों को दर्शन करने की अनुमती है किसी भी और धर्म के इंसान को दर्शन बाहर से ही करवाय जाते हैं और दर्शन करवाकर भेज दिया जाता है जैसे कि हमारी एक्स प्राइम मिनिस्टर इंद्रा गांधी जी वो भी जगनात पुरी गई थी दर्शन करने पर क्योंकि वो फार्सी है और हिंदू नहीं और उन्हें उनका सरनेम फिरोज गांधी से मिला है इसी लिए इंद्रा गांधी को भी दर्शन करने की अनुमती नहीं दी गई सिर्फ ये ही नहीं 2005 में थाइलैंड की प्रिंसिस महाचकरी सिंधोन को भी जगनात पूरी टेंपल में एंट्री नहीं दी गई थी क्योंकि यहाँ फॉरिनर्स अलाउड नहीं है उनके लिए अर्रेंजमेंट्स की गई थी और दर्शन बाहर से ही करवाए गए 12 सदी से बने हुए इस मंदर को स्विजलैंड की एक महिला ने 1 करोड 78 लाख रुपे का चड़ावा भी चड़ाया ये मंदर में चड़ाया गया अभी तक का सबसे बड़ा चड़ावा है पर फिर भी क्योंकि वो हिंदू नहीं है दर्शन उन्हें भी बाहर से ही करने पड़े हमारे ही धर्म की इतनी सारी बाते हैं जिसके बारे में हमें कुछ पता ही नहीं हम आखे बंद करके किसी भी कल्चर को किसी भी ट्रेंड को फॉलो करते जा रहे हैं हम भूल गए हैं कि हम एक ऐसे धर्म से जुड़े हैं जिसने दुनिया में संस्कृति, सभ्यता, परंपरा और संस्कार को हमेशा जिन्दा रखा है ये सनातन धर्म है और अब हमें धर्म को बचाना है हर साल पूरी में जगनात जी की रत यात्रा भी निकलती है ये नौ दिन का त्योहार होता है जिसमें भगवान श्री जगनात, देवी सुभध्रा और भगवान बाल भध्र को गर्ब ग्रह से निकाल कर रत पर बिठा कर यात्रा करवाई जाती है माना जाता है कि ये यात्रा इसलिए निकलती है क्योंकि भगवान नौ दिनों में प्रजा के बीच आकर प्रजा के सुख दुख को खुद देखते हैं और इस यात्रा में लाखों करोडो भक्तों की बीड हर साल इस यात्रा का हिस्सा बनती है जगनात पूरी मंदर की मिस्ट्रीज यहां खतम नहीं होती और भी बहुत सारी कहानिया हैं जो हम नहीं जानते जैसे कि हर साल भगवान 15 दिन के लिए बिमार पढ़ते हैं और भक्तों के लिए मंदर में दर्शन बंद कर दिये जाते हैं पर बहुत कम लोग जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है एक डीटेल ब्लॉक का उसे पढ़ना मत भूना वी होप आपको ये वीडियो देखकर अच्छा लगा होगा तो अब मैं आप से पूछना चाहते हूं आपको क्या लगता है भगवान सच में होते हैं सच से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब तू देनेके चुट क्यों निकाले जाती है कि इस तीन जब्लॉण की का यात्रा की जाती है नोजी तो बंद्रा बंद्रा है लोग महाँ तो माले की वो ही बताया गया था हमने वो ही देख ता इस फरली वीडियो में हमें हार एक चीज किए ज अचोलीक में फिरी विरी मंदर ऐते ही जो होंशे हूशे है रिल घ्रदी सिहने जबना को आपकें के हम चढ़ी इसरे में दो जो म्रित्वासी ग 파ट जो ही मृत्ति जो कि पूल रहे जो और उनकी जब उनकी जब उनकी जब आपक आपका चाहरते हैं लिए दुवेशन जब नहीं अनोगी जब हो नहीं अध्यल सब की अध्य। तो बाजारे उठाया वहां से वो फिराड जगा दो बेशनी कोशिश रचानी कोशिछ है पर बेशनी तो बेशना थी तुक बड़े दूर नो बात दो रहा दो है अ घराचा पर भीन डारी सिर भाएक दो ओप हुआ है उसके बानेवाला पर पॉर्टी बनानेवाला फैनले स lata 21-60 और सुनकाम की था ए है को दिल भासा हृथ इस जाए बना One पिर अचन्थी दिल को महां पर रख जाए थैस मण आई था वे साइड हो कि इसके साथ रहे होंगे, पख्षया रहरे कि पाक्षिया हैं, रहे हैं वे अरोप्र थाटीन झालता देखते हैं यह जो मंदिर इस्पेशली सिफ हिंदूस ही जा सकते हैं, दूसरी कोई भी रिलिजन्स कोई होगे, वो बड़े से बड़े लोग किव नहाँ इस मंदिर में एंटर नहीं कर सकते हैं मलब हमने इस वीडियो में काफी कुछ जाना है इस मंदिर के बारे में जगनात्पूरी मंदिर के बारे में और भाई साथ हमें काफी जादा में अच्छा लगा जानगे कि देखो यह सही बात है कि वी जो हिंदूस हैं मलब दीरे दीरे वेस्टन कल्चर को फॉलोग करने की को अच्छी बात है लेकिन भाई देखो वही है कि अपने धरन को हमी बताना है और बस यह वीडियो का जो मोटिव था वही है कि लोगों को दादर जादर पता चले और हमें भी कुछ नया पता चला और बस कमेंट सेक्शन में लिख देख देख सनातन धरन की जाए हमें काफी मुलाव यह हमारे उपीनिन के हमें तो काफी अच्छा लगा बागे आज सबकर क्या उपीनिन है अब अपना उपीनिन हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर से शेर करना है तो चले आज की अप्शब यही पर ठतम करते हैं अगर वीडियो में कुछ भी अच्छा लगता है जल्दी से वीडियो को लाइक चेर और सुब्सक्राइब करता जरूर से जाना यार सन्नातन धरम की जा हो मने करो जा जा जगरनात यार सिंपल सी बाते चली मुलागात हो यह आप से मारी किसी नेक्स वीडियो में तब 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 ताब भाई बाई